हाय फ्रेंड्स, मैं विकास आज ले चलते हैं आपको इस सेशन में SSB Constable 2020 का जो नया नोटिफिकेशन आया है, जो नया वैकेंसी 1522 का वैकेंसी निकल के आ रहा है, उसके बारे में टोटल डिटेल्स पूरी जानकारी मैं आपको आज दूंगा। तो SSB Constable 2020 it comes under central government, ministry of home affairs. तो इसके बारे में टोटल पूरी जानकारी मैं आज आपको दूंगा। तो इसमें क्या आता है, पहले आता है पीटी एंड पीएसटी, जो फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट है और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है। फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट के अंदर आता है ड्राइवर का अलग सा, और इधर होता है क्या, जो पोस्ट निकल के सामने आया है इस बार आया है कुक, सफाई वाला, बार्बर, अलग अलग सा पोस्ट आया है। तो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग सा फिजिकल स्टैंडर्ड तय किया गया है। तो उसके बारे में आइए डिटेल्स पूरा जानते हैं, ठीक है। ड्राइवर का जो पोस्ट निकल के सामने आया है ये सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए है, फीमेल कैंडिडेट के लिए नहीं है ये पोस्ट। तो उनका हाइट 170 सेंटीमीटर तय किया गया है, 170 सेंटीमीटर। ये सिर्फ ड्राइवर पोस्ट के लिए है, अलग से पोस्ट के लिए अलग सा है, 167.5 मेल कैंडिडेट के लिए है। तो मैं आपको नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेटमेंट में मैं आपको बताऊंगा। तो फिर आइए पहले जानते हैं ड्राइवर के पोस्ट के बारे में। ड्राइवर के पोस्ट में सिर्फ और सिर्फ मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। तो उसका हाइट है 170 सेंटीमीटर और उसका चेस्ट है मिनिमम 80 सेंटीमीटर और एक्सपांड करना पड़ेगा हमको 5 सेंटीमीटर का, तो 80 से 85 सेंटीमीटर तक उसका चेस्ट। तो फिर उसका एज क्या है, एज है 21 से 27। आ, तो फिर अलग सा पोस्ट जो है उसके मिनिमम एज क्या है, मिनिमम एज होता है 18, तो इसका मिनिमम एज तय किया गया है 21। ये दिमाग में रखना चाहिए कि 21 उसका मिनिमम एज है और एज एज ऑन अगस्त 29। तो आप बोलेंगे कि मेरा तो 21 साल हो चुका है, मैं क्यों अप्लाई नहीं कर सकता। तो ये डेट तय की गई है अगस्त 29 2020 तक, अगस्त 29 2020 तक आपका एज 21 होना चाहिए और मैक्सिमम एज 27, 27 से अगर ज़्यादा होगा तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। और हाँ, ओबीसी आप ऐसे ही जानते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट अंडर आता है, तो फिर ओबीसी के लिए 3 ईयर का और एससी एसटी के लिए 5 ईयर का रिलैक्सेशन है। तो अगर हम देखें तो 27 प्लस 3 प्लस 5, तो 27 प्लस 3 हो जाता है कितना, 30। तो ये होता है ओबीसी कैंडिडेट के लिए। और वहीं पर बात करें अगर एस सी एस टी के लिए तो वहाँ पर हो जाता है मैक्सिमम ईयर 32। ओके, तो फिर बात करते हैं अदर पोस्ट के लिए। अदर जो कुक है, बार्बर है और सफाई वाला है, वो जो पोस्ट निकल के सामने आया है उसके लिए कितना हाइट तय की गई है और कितना एज तय की गई है। तो उसके लिए आपको एज का जो मिनिमम एज है उसमें 18 है मिनिमम और 23 है मैक्सिमम। ठीक है, अगर ओबीसी का बात करें तो मैक्सिमम एज है 26 ईयर और एससी एसटी का होगा 28 ईयर। ठीक है, ये गया मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल कैंडिडेट के लिए एज है अदर पोस्ट के लिए। याद रखिए अदर पोस्ट, इसके अंडर में आता है कुक, बार्बर, सफाई वाला एटसेट्रा। ये जो पोस्ट वैकेंसीज है इसका मिनिमम है 18, मैक्सिमम है 23। ओबीसी के लिए 3 ईयर का रिलैक्सेशन है तो फिर हो जाता है 26 और एससी एसटी के लिए 5 ईयर का तो हो जाता है 28। उसके बाद फीमेल कैंडिडेट ये भी अप्लाई कर सकते हैं, ड्राइवर को छोड़कर, ड्राइवर वो अप्लाई नहीं कर सकते। कुक में अप्लाई कर सकते हैं, सफाई वाला में अप्लाई कर सकते हैं और तो उनका एज सेम रहेगा, उनका हाइट थोड़ा डिफरेंट है। उनका हाइट तय किया गया है 157 सेंटीमीटर। 157 सेंटीमीटर है किनके लिए, जो फीमेल कैंडिडेट है for the post other than driver post. Driver post को छोड़कर अदर पोस्ट के लिए उनका हाइट रहेगा 157 सेंटीमीटर। ठीक है, इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे। उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो तय की गई है वो है मैट्रिकुलेशन, और उसमें क्या और आता है ऐड है, ऐड होकर सिर्फ मैट्रिकुलेशन में बात नहीं बनती, उसके साथ आपको वर्क एक्सपीरियंस का ज़रूरत है, ये कंपलसरी है। क्यों? क्योंकि मैंने आज ही एक कैंडिडेट का अप्लाई किया है जिसमें वर्क एक्सपीरियंस कंपलसरी लिख रहा है, तो वर्क एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट हमको अपलोड करना है। अप्लाई के दौरान वर्क एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट हमको अपलोड करना होगा और उसके साथ क्या-क्या अपलोड करना होगा ये बता रहा हूँ, तो मैं अभी टॉपिक चेंज करके ये डिटेल्स हम आपको बाद में बताएंगे। पहले कौन सा कौन सा सर्टिफिकेट लग रहा है उसमें मैं आपको जानकारी दे दूं। उसमें क्या आता है, एक पासपोर्ट साइज फोटो, एक पासपोर्ट साइज फोटो जिसमें डेट डालने के लिए नहीं बोला गया है, और उसके बाद है सिग्नेचर, ठीक है। और क्या है, और अगर आप एस सी, एस टी और ओबीसी और E W S, E W S से जो जनरल कास्ट के लिए टेन परसेंट रिजर्वेशन के लिए आया है नया caste certificate, E W S economical weaker section जो सर्टिफिकेट नया आया है जनरल कास्ट के लिए टेन परसेंट रिजर्वेशन वैकेंसी के लिए, तो E W S, O B C, S C, S T अगर आप कास्ट चूज करते हैं तो फिर आपको वहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट का अपलोड भी करना जरूरी है। ठीक है, तो मैं पहला डॉक्यूमेंट बोल देता हूँ। पहले आपको लगेगा एक पीस पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, उसके बाद सिग्नेचर, उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट, उसके बाद आपका मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट, टेंथ का जो होता है मैट्रिकुलेशन, उसके बाद आएगा आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। अगर आप ड्राइवर पोस्ट के लिए चूज़ करते हैं तो वहाँ पर आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं लगेगा, लेकिन वहाँ पर आपको हैवी मोटर व्हीकल, हैवी जो एल एम वी होता है वो नहीं लगेगा, आपको हैवी मोटर व्हीकल का डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। तो अगर आप बोलेंगे कि हमारे पास एल एम वी है, फोर व्हीलर का ड्राइविंग लाइसेंस है, ये चल जाएगा, लेकिन वो नहीं चलेगा। आप अपलोड कर सकते हैं, आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, लेकिन आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्ट कर दिया जाओगे। तो फिर इस वजह से आप अगर आपके पास लाइट मोटर व्हीकल का लाइसेंस है तो फिर आप अप्लाई मत कीजिए। आप अदर सा जो पोस्ट है, बार्बर, कुक और सफाई वाला, इसमें ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एल एम वी में ट्राई करते हैं तो नहीं होगा, आप रिजेक्ट हो जाएगा। ड्राइवर पोस्ट में अप्लाई मत कीजिए। अगर आपके पास हैवी ड्राइविंग लाइसेंस है फोर व्हीलर का तो फिर आप अप्लाई कीजिए। Okay, that's it. Educational qualification गया, और उसके बाद आता है रिटन एग्जाम है हंड्रेड मार्क्स का, टू our का वक्त तय की गई है, यानी कि वन ट्वेंटी मिनट्स। तो हम नोटिफिकेशन अच्छी तरह से पढ़े हैं, तो नेगेटिव मार्किंग का नोटिफिकेशन में कोई भी वहाँ पर इंस्ट्रक्शन नहीं है कि यहाँ पर आ, चार क्वेश्चन को आपको पॉइंट टू फाइव का माइनस मार्किंग होगा, ये भी कहीं पर भी नहीं लिखा है। तो फिर आप ये मान के चलिए कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है। मैं श्योर तो नहीं हूँ, लेकिन मैं एटी, एटी परसेंट बोल सकता हूँ कि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। तो आपको हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स मिलेंगे। जो जनरल कट ऑफ होता है, जनरल जस्ट फॉर क्वालिफाई, अगर फिफ्टी परसेंट से कम फोर्टी नाइन मार्क्स भी एग्जाम में लाए तो फिर आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो जनरल कट ऑफ जो आता है फिफ्टी परसेंट के, ये तो कट ऑफ नहीं बोल सकते हैं, इसको हम बोलेंगे क्वालिफाइंग मार्क्स। जो क्वालिफाइंग आपको करना पड़ेगा फिफ्टी परसेंट मार्क्स से ऊपर अगर आपका मार्क आएगा, आपका स्कोर आएगा फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, तो फिर आप क्वालिफाई हो गए स्किल टेस्ट के लिए। ठीक है, तो ये सिर्फ क्वालिफाई के लिए है फिफ्टी परसेंट मार्क। फिफ्टी परसेंट में हम क्वालिफाई कर जाएंगे ऐसा भी नहीं बोल सकते। तो पीडीएफ में ये शो कर रहा है कि जस्ट फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा आप रख लोगे तो फिर मिनिमम आपका चांसेस है क्वालिफाई करने के लिए। लेकिन वहाँ पर डिसाइड किया जाएगा कितने टफ कैंडिडेट पार्टिसिपेट किए हैं, उसमें तय किया जाएगा कि आप नेक्स्ट जो स्किल टेस्ट के लिए है आप क्वालिफाई कर पाओगे या फिर नहीं। तो ठीक है, आपका टोटल वैकेंसी है 1522, 1522 का वैकेंसी है। तो वैकेंसी का 20 टाइम्स रिटन एग्जाम में क्वालिफाई करेगा, ये पीडीएफ में लिखा है। तो उसमें ज़्यादा हो सकता है, कम भी हो सकता है, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है, तो वो चेंज भी कर सकते हैं। हर कोई जब नोटिफिकेशन डाल डाल देता है, सीआरपीएफ हो, एसएससी हो, तो वहाँ पर लिखा होता है एनी टाइम कोई भी वैकेंसी इंक्रीज हो सकता है, डिक्रीज हो सकता है। तो उसमें हम पक्का तो नहीं बोल सकते। जो नोटिफिकेशन है उसके हिसाब से जो वैकेंसी निकल के आया है हम उसका डिटेल्स आपको बता रहे हैं। तो टोटल वैकेंसी है 1522 का, 20 टाइम्स मतलब 30,440 कैंडिडेट। अगर नोटिफिकेशन सही है, SSB नोटिफिकेशन के दौरान बताए गए बात को मान के चलेगा, तो फिर आपको 20 टाइम्स वैकेंसी मतलब 30,440 कैंडिडेट सिलेक्शन किए जाएंगे। किसके लिए? स्किल टेस्ट के लिए। इधर देखिए, स्किल टेस्ट के लिए आपको 30,440 कैंडिडेट निकल के सामने आएंगे। तो फिर उसके बाद क्या होगा? उसके बाद स्किल टेस्ट आता है। स्किल टेस्ट मैं आपको इजी में बता देता हूँ स्किल टेस्ट क्या है। तो ट्रेड टेस्ट जो बोलते हैं आप, मतलब मान लीजिए आप कुक में अप्लाई किए तो कुक में क्या आपका सिलेक्शन हो जाएगा? आप रिटर्न में क्वालिफाई कर दिए तो फिर आपका मेरिट में आ जाएगा? नहीं आएगा। मेरिट तक जाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? हमको स्किल टेस्ट से गुजरना पड़ेगा। स्किल टेस्ट क्या होता है? तो हम कुक में हमारा एक्सपीरियंस है, सर्टिफिकेट शो कर देंगे। कोई भी सर्टिफिकेट आजकल मार्केट में डुप्लीकेट बन जाता है, तो सर्टिफिकेट आप शो कर लेंगे। सर्टिफिकेट शो करने के दौरान आपका जब स्किल टेस्ट नहीं लेंगे तो आप कुक कर सकते हैं या फिर नहीं, तो वो कैसे मालूम पड़ेगा? तो स्किल टेस्ट आपका क्या करेगा, स्किल टेस्ट आपका क्या तय करेगा? आपका वर्क एक्सपीरियंस जो आप देंगे तो वर्क एक्सपीरियंस सही है या फिर गलत है, ये डिसाइड करेगा SSB. तो उसके लिए आपका स्किल टेस्ट लेगा, जिसमें 50 मार्क्स का स्किल टेस्ट किया जाएगा। तो आपको 60% रखना होगा क्वालिफाई के लिए। ये जस्ट क्वालिफाइंग इन नेचर है, तो इसमें मेरिट का कोई भी रिलेशन नहीं है। मेरिट जो 100 मार्क्स का रिटन एग्जाम होगा, 100 मार्क्स में आप जितना रख जितना मार्क सिक्योर करेंगे आपके लिए वो मेरिट में काम आएगा। लेकिन ये जो मार्क है, ये जो रनिंग होता है, मैं बाद में बताऊंगा, रेस का डिटेल्स मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। ये जो रनिंग है, ये जो क्वालिफाइंग इन नेचर है, स्किल टेस्ट है, इसमें मेरिट का कोई भी रिलेशन नहीं है, ठीक है। तो स्किल टेस्ट कितने मार्क का होगा? स्किल टेस्ट 50 मार्क का होगा। तो 50 मार्क में 60% क्वालिफाइंग इन नेचर रहेगा। 60% मतलब आपको 50 मार्क से 30 मार्क रखना पड़ेगा। अगर 30 मार्क आप रख लिए तो फिर आप मेडिकल के लिए आप क्वालिफाई हो जाओगे। तो ठीक है, आप आ, मान लीजिए आपका 35, आप 35 मार्क ले आए स्किल टेस्ट में, तो भी आपका एडमिट कार्ड आएगा मेडिकल के लिए, ये आप नहीं बोल सकते। SSB ये कह रहा है नोटिफिकेशन में, मैं नोटिफिकेशन खुद रीड किया हूँ, तो उधर लिखा है कि जैसे टोटल रिटन एग्जाम के कैंडिडेट के लिए 20 टाइम्स को सिलेक्शन किया जाएगा, उसी तरह लिखा है उधर कि जब टोटल वैकेंसी है 1522 का, उसका 3 टाइम्स लिया जाएगा मेडिकल के लिए। तो स्किल टेस्ट में जब 30,440 कैंडिडेट स्किल टेस्ट के लिए अपने बीच लड़ाई कर रहे होंगे, उसमें से 4,566 कैंडिडेट सिलेक्शन होंगे मेडिकल के लिए। तो इसमें नहीं है कि आप बोल देंगे कि मेरा 40 मार्क्स था, 30 मार्क्स तो सिलेक्शन क्वालिफाई है, तो मेडिकल के लिए मेरा एडमिट कार्ड क्यों नहीं आया, ये आप सिलेक्शन नहीं करेंगे, ये तय करेगा SSB का जो बोर्ड है, ये तय करेंगे कि आपको मेडिकल में बुलाया जाएगा या फिर नहीं, ठीक है। तो अगर आप 4566 कैंडिडेट में से एक हो तो फिर आपको मेडिकल में बुलाया जाएगा, वरना नहीं, ठीक है। और जो लास्ट में आता है, ये तो मैं पहले बताना चाहता था लेकिन थोड़ा नीचे लिखा है तो ठीक है मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आता है क्या, रेस, जो कि पीईटी होता है, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट होता है। तो फिजिकल एफिशिएंसी, एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट, तो उसमें क्या होता है, मेल के लिए अलग सा और फीमेल के लिए अलग सा होता है। 4.8 किलोमीटर जो कि है 24 मिनट डिसाइड किया गया है, और फीमेल के लिए है 2.4 किलोमीटर जो कि डिसाइड किया गया है 18 मिनट में। ये भी क्वालिफाइंग इन नेचर है, आप अगर 23 मिनट में पहुंचेंगे तो भी सेम रहेगा, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। और फीमेल के लिए है 2.4 किलोमीटर 18 मिनट के अंदर, ठीक है। और इसका जो लास्ट डेट है वो लास्ट डेट मैं आपको बता दे रहा हूँ, और लास्ट डेट के लिए कभी भी इंतज़ार मत कीजिए। लास्ट डेट के लिए अगर आप इंतज़ार करेंगे तो बहुत तकलीफ आएगी, वेबसाइट में प्रॉब्लम आ सकती है। लास्ट टाइम रॉस के लिए आप इंतज़ार मत कीजिए। लास्ट डेट जो है वो है 27 सितंबर 2020, ठीक है, 27 सितंबर 2020 इसका लास्ट डेट है, ओके, ठीक है। और जो भी आपका मन में सवाल है, जो भी सवाल है, आप हमको कॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हम पीडीएफ दे देंगे, आप कमेंट बॉक्स में हमको सवाल कर सकते हैं, हमारा व्हाट्सअप नंबर भी हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है। Thank you.